मैं जहावी जाता हूँ कहता हूँ प्रेस के हमारे मित्रों मगर मित्रों का काम नहीं करते ये लोग हमारा छोड़ो हमारा छोड़ो जनता के मित्रों का काम नहीं करते ये क्योंकि अगर आपके मित्र होते तो आपको देश की सच्चाई दिखाते बेरोजगारी के बारे में बताते मेंगाई के बारे में बताते मगर नहीं ये तो आपको चीता के बारे में बताते है देखो देखो अफरीका से चार चीता आए है देखो जंगल में घूम रहे हैं देखो ये भी सवाल पूछा कि क्या चीता हिरन को मारेगा या नहीं मतलब अफरिका का चीता हिंदुस्तान में आकर हिरन को मानना भूल जाएगा तो मित्र तो है नहीं अच्छा मीडिया बात नहीं उठाती जनता की तो हमने सोचा पार्लेमंट में भाशन करो डी मॉनेटाइजेशन नोट बंदी के बारे में बाशन करने की कोशिश की गलत जी एस्टी के बारे में बोलने की कोशिश की जो हम जमीन अधिकरन कानून लाएते जब नरेंद मोदी जीन उसको रद करने की कोशिश की हमने पार्लिमेंट हाउस में बोलने की कोशिश की वहाँ पे माइक आफ कर देते हैं देखो ऐसे तो एक तरफ मीडिया बात नहीं उठाती दूसरे तरफ माइक आफ कर देते हैं तो हमने सोचा चलो जनता के साथ कन्या कुमारी से कश्मीर चल कर जनता से बातचीत करें जनता की आवाज सुनें और जनता के दिल में जो है वो रखें तीन हजार किलोमेटर हो गए कन्या कुमारी से शुरू किया कम नहीं होता भाईयों और बेहनों आप यह मत सोचो कि तीन हजार किलोमेटर कम होता है कम नहीं होता है 110 दिन हो गए मगर अजीब सी बात है ठकान नहीं है आप देखिए मेरा चेहरा देखिए कोई ठकान नहीं है लोग पूछे टी-शर्ट में कैसे चल रहे हो ना ठकान है ना ठंड लग रही है मैं मैं क्या बोलूं अच्छा जो प्रेस वाले हो एक बात देखो मेरे साथ एक बात देखो इनके बारे में देखो एक बात ठाह्च जब यह एक बात देखो प्रेस वालों की there में चल रहा हूं मैं टी-शर्ट में हूं मेरे साथ किसान के गरीब बच्चे जलते हैं वो फटी शर्ट में होते हैं उनकी पूरी टी-शर्ट भी नहीं होती मगर इन मीडिया वालों मैंसे एक भी यह नहीं कहता भाया हिंदुस्तान में किसान का बेटा बिना स्वेटर के क्यों गूम रहा है यह सवाल नहीं पूचेंगे यह कभी नहीं कहेंगे भईया यह मजदूर है यह टी-शर्ट में क्यों गूम रहा है यह किसान है यह स्वेटर बिना जैकेट बिना क्यों गूम रहा है यह सवाल कभी नहीं पूचेंगे ये सच्चा सवाल है मेरे टी-शर्ट वाला सच्चा सवाल नहीं है सच्चा सवाल ये है कि हिंदुस्तान के बच्चे हिंदुस्तान के किसान हिंदुस्तान के मजदूर टी-शर्ट में सर्दी में क्यों गूम रहे हैं ये सवाल है ये जैसे गोड़ा होता है ना गोड़ा देखा आपने शादी का गोड़ा होता है उसमें लगाम होती है ना उसको लगाम को टाइट कर एकदम रुक जाता है वैसे इनकी लगाम है लगाम लगे है प्रसवालों पर जैसे ये दोड़ने के कोशिश करते हैं जैसे दोड़ने के कोशिश करते हैं वो लगाम खिशते बस रूख जाते हैं एकदम अच्छा ये मत सोचें कि ये बोलना नहीं चाहते हैं मेरे पास आते हैं कहते हैं राहूल जी हम सच्चाई बोलना चाहते हैं मगर हमें हमारे मालिक बोलने नहीं देते हैं मैं कहता हूँ भाईया डरो मत बोल गओ कहते हैं नौकरी भी तो करनी है हमें अगर हमने सच्चाई बोल दी नौकरी से निकाल देंगे किसी और को डाल देंगे वो जूट बोलेगा तो यात्रा का लक्ष जो देश में नफरत और हिंसा फैलाई जा रही है उसको मिटाने का है बाईयों और बेनों, B.J.P की पॉलिसी हिंदुस्तान के युवाओं को, किसानों को, मज़़ूरों को दराने की पॉलिसी है नौट बंदी, गलर GST, कोविट के समय जो इन्हों ने किया, यह सारे की सारी पॉलिसी याअस, किसान को, मज़़ूर को दराने के लिए हैं क्योंकि ये जानते हैं जब ये डर फिलाते हैं उस डर को नफरत में बदलना बहुत असान होता ये इनका काम है जनता को डराओ किसान को डराओ मजदूर को डराओ युवा को डराओ और उसके डर को नफरत में बदल दो डरो मत ये भाईया ये बात समझ लो ये आपने बोला डायलोग ये मेरा डायलोग नहीं है ये ये शिवजी का डायलोग है ये डायलोग डरो मत ये ये हमारा धर्म है अब देखिए ये करोणों रुपए का लाकों करोणों रुपए का अरब पतियों का करजा माफ कर देंगे कि लाकों करोर रुपके एक मिनट में माफ कर देंगे और किसान भूका मर जाए उसका करजाइ ये माफ नहीं कर सकते कभी नहीं कर सकते आप यूपी के बाकि हिंदुस्तान के किसान हमारे पास आये थे यूपी ए की सरकार थी आपने कहा हमारा दस दिन में हमने 70,000 करोड रुपए 72,000 करोड रुपए माफ कर दिया था मजदूरों के लिए गरीबों के लिए मनरेगा बोजन का अधिकार किसानों के लिए करजा माफ तो हम डर को मिटाने की राजनेती करते हैं क्योंकि हम जानते हैं अगर ये देश डर जाएगा इस देश का फाइदा नहीं होगा अगर नफरत फैल जाएगी इस देश का फाइदा नहीं होगा भाई और बेनो दो और मुद्धे हैं यातरा के एक है महेंगाई और मैं आपसे पूछना चाहता हूँ प्रधान मंत्री यह आते थे जब UPA की सरकारतिय कहते थे ग्यास सिलिंडर 400 रुपए का हो गया है 400 रुपय का गैस सिलिंडर होगा भाई यो बेनों आज कितने का है मगर आज प्रधान मंत्री नहीं आते कि आज आकर नहीं कहते कि भीया ग्यारा सुग हो गया अच्छा एक और सवाल है भाई यह जो 1100 और 400 रुपय का फरक है यह किसके जेब में जा रहा है यह किसी किसी ना किसी के जेब में तो जा रहा है ना मतलब यह आसमान में तो नहीं गायब हो रहा तो याद रखिए यह नरेंद्र मोधीची के जो खास मित्र है तीन चार खास मित्र है यह जो आपके गैस सिलिंडर का पैसा आपके जेब में से निकाला जा रहा है उनके जेब में जा रहा है अच्छा भाईयों और मैंनों पेट्रोल का क्या दाम हुआ करता था यूपिये के समय साथ रुपे आज क्या है तो ये भी याद रखिए ये जो 40 रुपिया, साथ रुपिया जो है जो आपके जेब में से निकाला जा रहा है ये भी उनके दो तीन मित्रों के जेब में जा रहा है तो हमारा दूसरा मुद्ध महेंगाई और तीसरा मुद्ध सबसे बड़ा मुद्ध जो देश में नोट बंदी, गलत GST के कारण बेरोजगारी फैलिये आज 3000 किलोमेटर में 3000 किलोमेटर में हर स्टेट में मुझे युवा मिलते हैं मैं पूछता हूँ क्या पड़े कहते हैं एंजिनियरिंग की डॉक्टर बनने के लिए पढ़ाई की आएएस के लिए त्यारी की और फिर मैं पूछता हूँ भई आप करते क्या हो कहते हैं राहुल जी कोई कहते हैं कोई कहते हैं कोई कहते हैं कोई कहते हैं मजदूरी करते हैं कोई कहते हैं कोई कहते हैं मजदूरी करते हैं कोई कहते हैं हम पकोड़े पका रहे हैं एंजिनियरिंग की पढ़ाई की आलू के पकोड़े पना रहे हैं अच्छा एक रास्ता था युवाओं के लिए अगनीवीर वाला उसमें क्या था सुभे युवा उठते थे चार बजे उठते थे दौड़ते थे यूपी में आपको हर सड़क पे दिखेंगे देश की रक्षा करने के लिए दौड़ते थे और सपना था एक दिन बॉर्डर पे जाके बॉर्डर पे जाके देश की रक्षा करेंगे तिरंगय की रक्षा करेंगे सपना था युवा पंदरा साल सेना में सेवा कर सकता था उसके बाद उसको पेंशन मिलती थी नरेंद्र मोतीजी ने का नहीं भाई यह 15 साल वाली बाद छोड़ो पेंशन वाली बाद छोड़ो ऐसे करते हैं 6 महीने ट्रेनिंग करो बंदूख पकड़ो 4 साल रहो फिर जूता मार के बाहर निकाल देंगे और उसके बाहर बेरोजगार हो जाओ निया हिंदुस्तान और जब युवाओं ने कहा कि हमें ये अच्छा नहीं लगा और जब युवा सड़क पे उत्रें नरेंद्र मोतीजी ने क्या किया उन्होंने उनसे कहा कि अगर तुमारी फोटो ले ली गई सड़क पे तो तुम्हें सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी तो देखिए दूसरा रास्तर का रास्ता चेल रेलवेज का रास्ता उसको भी एक के बाद एक एक के बाद एक एक बाद एक बेच रहे है उन्हीं तीन-चार लोगों बेच रहे हैं एरपोर्ट भी उनको दिया जा रहे हैं पोर्ट भी उनको दिया जा रहे हैं रेलवेस भी उनको दी जाएगी LIC भी उने के हाथ जाएगी BHL, BHE, LHL सब उनके हाथ जाएगा और हिंदुस्तान के युवा बेरोजगार होंगे ये है नरेंदर मोदी इसके हम खिलाफ हैं और इसलिए हमने ये यात्रा शुरू की है और हम इसलिए नहीं तके हैं क्योंकि आपने अपनी पूरी शक्ती अपना पूरा प्यार इस यात्रा को दिया है और लाकों लोग हमारे साथ कड़े हुए हर जात के लोग, हर धर्म के लोग तो मैं आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने इतना प्यार इतना प्यार और इतनी शक्ती आपने हमें दी इसके लिए मैं बहुत अबारी हूँ तो पूरी जिन्दगी याद रखूँगा बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जय हिंद